हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के पहले तीन इंपॉर्टेंट वीडियो, तीनों वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और चैनल भी है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके ऑल सिलेक्ट यहाँ पे कर सकते हो। इस चैनल का लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। तो चले दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। देखा गया तो ये वीडियो बनाने से रिलेटेड कोई प्लान नहीं था, बट बहुत ही ज़्यादा कमेंट सेक्शन में इससे रिलेटेड सवाल यहाँ पे पूछे गए। तो चलिए हम लोग इसी वीडियो में कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें सीख लेंगे। सबसे पहले अगर हम लोग देखेंगे आज के दिन हमारा बाज़ार क्लोज है, बट दुनिया भर के बाज़ार आज भी चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो उसमें अगर आप लोग यूरोपियन बाज़ार देखोगे, ये सारी चीज़ें ज़रूर चेक करनी है। तो आप देख सकते हैं जर्मनी के मार्केट की बात कर सकते हैं, फ्रांस के मार्केट की, मतलब यूरोपियन जितने भी कंट्रीज़ है उनमें हम लोग को पॉजिटिविटी फिलहाल देखने को मिल रही है। अभी तो पूरे दुनिया भर के बाज़ार बिल्कुल इन लाइन चलते हैं, मतलब चलेंगे तो सभी के सभी हरे निशान में, गिरेंगे तो सभी के सभी लाल निशान में। सो इसमें सबसे एक इंपॉर्टेंट इंडेक्स फिलहाल यहाँ पे बन चुका है, वो है रशिया का मार्केट। सो रशिया का मार्केट अभी आप लोग देख सकते हैं, आज के दिन की बात करें सवा दो परसेंट, तीन परसेंट के आसपास पॉजिटिविटी दिखा रहा है। पॉजिटिविटी दिखाना इतना काफ़ी है क्योंकि वहाँ के आपको पता है हालत कैसे है। रशिया एंड यूक्रेन में बहुत ही ज़्यादा तनाव हम लोग को देखने को मिल रहा है। बातचीत तो यहाँ पे चल रही है, बट अभी तक कोई फाइनल आउटकम तो देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। सो हम कह सकते हैं यूरोपियन मार्केट से तो पॉजिटिव संकेत देखने को मिल रहा है। Then American बाजार का फ्यूचर अगर आज के दिन अगर आप लोगों ने देखा होगा, बीच में बहुत ही ज़्यादा हायर लेवल पे देखने को मिल रहा है। जैसे वो हायर लेवल पे था तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अमेरिकन बाजार आज के दिन शुरुआत बहुत ही गजब का कर सकता था, एंड वैसे ही कुछ हम लोग को देखने को मिला है। सो जैसे अमेरिकन बाजार के फ्यूचर में हम लोग को तेज़ी देखने को मिले एंड अमेरिकन बाजार जैसे ही ओपन हुआ, आप लोग देख सकते हो दोस्तों अमेरिकन बाजार लगभग 400 प्लस पॉइंट तेज़ी में हम लोग को देखने को मिल रहा था। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट करना स्टार्ट कर दिया, सर अमेरिकन बाजार में क्या चल रहा है, क्या FOMC की बैठक का जो आउटकम है वो सामने क्या आया है। तो दोस्तों इसी से रिलेटेड थोड़ी सी ज़्यादा बातचीत होने वाली है। सो सबसे पहले टू the point बोलना चाहूँगा, सर FOMC की जो बैठक है फेडरल रिजर्व, उसका आउटकम क्या है, इंटरेस्ट रेट हाइक से रिलेटेड आउटकम क्या है। तो दोस्तों उससे रिलेटेड ऑफिशियल न्यूज़ अभी तक सामने नहीं आई है। यस, मैंने कल के दिन भी आपको बताया है कि 25 एंड 26 ये दो दिन मीटिंग्स हम लोग को चलते हुए देखने को मिलते हैं। एंड आज के दिन ही शायद से लेट नाइट आप लोगों को इससे रिलेटेड आउटकम सामने आते हुए देखने को मिल जाएगा। सो, अभी तक ऑफिशियली कोई भी अनाउंसमेंट सामने नहीं है। तो फिर बाजार में हम लोग को ये बीच में इतनी भयंकर तेज़ी, मतलब गैप अप ओपनिंग आप लोग देख सकते हो, और इतने टॉप लेवल तक बाजार कैसे पहुंच गया, लगभग 34,815 इतने हायर लेवल तक बाजार चला गया। आप देख सकते हो ओपनिंग मतलब प्रीवियस क्लोजिंग 297 एंड हाईएस्ट लेवल देख लेना 815 तक चला गया। इतनी बड़ी जंप कैसे हुई? सो इसके पीछे का रीज़न क्या है? अभी तो मैं फिलहाल वीडियो बना रहा हूँ, आप देख सकते हो ओपनिंग मतलब यहाँ पे हुई, then यहाँ तक चला गया एंड बाद में आप देख सकते हैं गिरावट भी हो चुकी है। सो सबसे पहले कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी तक सामने नहीं आई है।
आज ही के दिन आएगी लेट नाइट। हमारे मार्केट की अगर मैं कल की दिन की बात करूँ तो सुबह हमारे मार्केट डायरेक्टली FOMC की बैठक का आउटकम जो रहेगा उसको पकड़ कर ही डायरेक्टली रिएक्ट करने वाला है। सो, यहाँ पे अमेरिकन बाजार में सर तेजी क्यों? तो दोस्तों यहाँ पे जैसे आपको पता है क्या चलता है, एक्सपेक्टेशन कि क्या-क्या चीज़ें होने वाली है, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी क्या है, इसको पकड़कर बातें फिलहाल बाजार में घूम रही है, जो कि हम लोग कह सकते हैं कि मतलब फेक तो नहीं बोल सकते, ये एक्सपेक्टेड बातें, मतलब ऐसा हो सकता है, ऐसी बातें चल रही है। अभी ओरिजिनल खबर अलग हो सकती है एंड एक्सपेक्टेशन वाली खबर अलग हो सकती है। जैसे कि बजट आ रहा है, आप लोगों को पता है हमारे इंडियन मार्केट में भी बहुत सारी अफवाहें उड़ती रहेंगी कि ऐसा हो सकता है वैसा हो सकता है। ओरिजिनल खबर तो हम लोगों को फेब में ही पता चलने वाला है। तो वैसे ही यहाँ पे अभी तक इसका आउटकम सामने नहीं है, बट फेक, फेक तो नहीं बोलना चाहिए, एक्सपेक्टेशन क्या चीज़ें न्यूज़ सामने आ रही है कि शायद से, मैं अगेन वर्ड यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे मैं लिखना चाहूँगा शायद, ऐसी बातें बताई जा रही है। अभी कुछ ही टाइम के बाद सारी चीज़ें सामने आ जाएगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। बट यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंटरेस्ट रेट हाइक पोस्टपोन होने वाला है, ऐसा बताया जा रहा है। असल में होगा नहीं होगा नोबडी नोज। सो एंड देखा गया तो दोस्तों बैलेंस शीट नॉर्मलाइजेशन की अगर हम लोग बात करें, यस वहाँ पे हम लोग को बैलेंस शीट के ऊपर यहाँ पे फेड ज़्यादा फोकस दे सकता है, ये फिलहाल बातें सामने आ रही है। देखिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया था balance sheet normalisation and interest rate hike, ये दोनों चीज़ एक साथ अगर होगी तो फिर बाजार थोड़ा सा मतलब कुछ ज़्यादा ही नेगेटिवली भी रिएक्ट कर सकता है, राइट। सो यहाँ पे फिलहाल बताया जा रहा है कि इंटरेस्ट रेट हाइक शायद से नहीं होगा, ये पोस्टपोन हो सकता है, ऐसी बातें सामने आ रही है। फेड में आप लोगों को पता है कुल मिला के 18 लोग यहाँ पे रहते हैं मेंबर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें वो सारी चीज़ें डिसाइड करते हैं। तो यहाँ पे शायद से बैलेंस शीट को यहाँ पे फोकस किया जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को पता है कि इतने ज़्यादा पैसा छापा जा चुका है, सो उसको हम लोगों को अगर सारी चीज़ें अगर हम लोग नॉर्मलाइजेशन की बात करें तो वो मेन एजेंडा यहाँ पे हो सकता है। तो इसीलिए ये बातें ऐसी चल रही है, तो गैप अप ओपनिंग देन इतना ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रहा है। बट बाद में आप लोगों को पता है कि अमेरिकन बाजार में भी ये चीज़ें चलती है, पहले मतलब न्यूज़ लेकर आओ उसके बाद डंप करो, तो ये चीज़ें चलती रहती है। ऑफिशियल अभी तक कोई भी हम लोगों को खबर देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही। मैं एक बार रिफ्रेश कर लूँ तो पता चलेगा, शायद से अमेरिकन बाजार लाल अक्षर में भी गया होगा, नहीं फिलहाल तो ठीक ही चल रहा है। यहाँ पे 160 पॉइंट तो देखने को मिल रहा है, बट जो ओपनिंग इसकी जो हुई थी उस लेवल से तो अभी फिलहाल तो हम लोग को नीचे ही देखने को मिल रहा है। सो बिल्कुल भी ओवर एक्साइटेड नहीं होना है, जो भी खबर आएगी वो लेट नाइट ही सामने आने वाली है। यहाँ पे मिस्टर पावेल उससे रिलेटेड कॉमेंट्री भी देंगे कि अगर फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर रेट हाइक इस वक्त नहीं हुई तो वो नो डाउट इससे रिलेटेड भी कुछ ना कुछ बातें वो ज़रूर सामने यहाँ पे रखेंगे। मैं अगेन कह रहा हूँ हमारे मार्केट के लिए कोई भी इफ बट वाली कंडीशन नहीं रहने वाली, साफ साफ चीज़ें सामने आ जाएगी। सो फिलहाल जो भी चीज़ें यहाँ पे चल रही है अमेरिकन बाजार में वो सिर्फ और सिर्फ अफवाह यहाँ पे चल रही है। बाजार में भी ऐसे बहुत सारे मैसेजेस घूम रहे हैं कि FOMC कोई भी रेट यहाँ पे हाइक करने वाला नहीं है, वो एक्सपेक्टेशन बातें बताई जा रही है। दोस्तों मैं बार बार कह रहा हूँ मीटिंग से रिलेटेड अभी तक ऑफिशियल खबर आना यहाँ पे बाकी है। सो इसी के रिलेटेड हम लोग फिलहाल तो इंतजार यहाँ पे कर रहे हैं। अगर आप चाहो तो यहाँ पे, अ, इसके ऊपर भी देख सकते हो, गूगल के ऊपर भी नॉर्मली चेक करोगे तो आप देख सकते हैं। देखिए हर कोई यहाँ पे, अ, वेट कर रहा है कि अनाउंसमेंट से रिलेटेड कि यहाँ पे वो क्या चीज़ों की बात करेंगे। जैसे वो जो न्यूज़ सामने आएगी तो आप लोगों को सारी चीज़ें कवर होती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी।
सो दोस्तों पहले ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। देन एक और न्यूज़ भी हम लोग को सामने आते हुए देखने को मिल रही है, कौन सी, रशिया से रिलेटेड, कि बताया जा रहा है कि इनको यहाँ पे ऑब्वियसली वॉर किसी भी चीज़ का सोल्यूशन यहाँ पे नहीं होता है। सो इनको भी बीच में मतलब बोलते हैं ना सोल्यूशन निकालने की कोशिश यहाँ पे चल रही है। ये भी बताया जा रहा है कि इंडिया से भी कुछ ना कुछ यहाँ पे बातचीत यहाँ पे करने की कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया भी थोड़ा सा अगर इंटरफेयर कुछ कर देगा, क्योंकि चीज़ें अगर नहीं रुकी तो आप लोगों को पता है कि सिचुएशन बहुत ही ख़राब यहाँ पे हो सकती है। सो दोस्तों ये ऑलरेडी न्यूज़ मैंने आप लोगों को चार पाँच दिन पहले बता दी थी। अभी आप लोगों को बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि रशिया यूक्रेन से रिलेटेड, तो इसलिए कहना चाहूँगा ये खबरें पहले भी आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। अभी तक देखा गया तो यूरोपियन मार्केट्स में तो कोई भी इस तरीके का दबाव नहीं देखने को मिल रहा है। सो तब तक तो हम लोग इसको एक थोड़ा सा पॉजिटिव साइन पकड़ कर यहाँ पे ज़रूर चलेंगे। देख लेते हैं अभी आगे जाके क्या होगा। ये इससे रिलेटेड आप लोग कोई ठोस एनालिसिस तो यहाँ पे नहीं कर सकते, ये तो डिपेंड करता है किस तरीके का आउटकम यहाँ पे निकल कर आता है। सो इसलिए ये फटाफट वीडियो बनाना पड़ा। दोस्तों अगेन कहना चाहूँगा अभी तक कोई भी आउटकम ऑफिशियली तो सामने यहाँ पे नहीं आया है, ये सारी चीज़ें अफवाह में यहाँ पे चल रही है। सो एग्जैक्टली ये भी पूछा गया सर एग्जैक्टली कौन से टाइम पे यहाँ पे आ सकता है, तो मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों बहुत ही लेट नाइट यहाँ पे आता है। आप चाहो तो सुबह उठकर भी सबसे पहले एक, एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, अगर ऐसे न्यूज़ को अगर आप स्टडी करना चाहते हो तो न्यूज़ चैनल का भी सहारा ले सकते हो। मैं अगेन कह रहा हूँ न्यूज़ चैनल को बाय सेल के लिए कभी भी फॉलो नहीं करना होता है, सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से रिलेटेड, हाँ कि कल रात यहाँ पे क्या हुआ तो वो शायद से न्यूज़ आप लोगों को, मुझे ऐसा लगता है कि न्यूज़ चैनल इतनी तो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को डिलीवर यहाँ पे कर देंगे। सो सुबह आप चाहो तो इन चीज़ों को भी यहाँ पे पढ़ सकते हो। सो आशा करता हूँ कि ये फटाफट जैसे मैंने कहा कि आप लोगों के लिए वीडियो यहाँ पे बनाया था। दोस्तों अगेन कह रहा हूँ प्लीज़ किसी भी अफवाह के ऊपर भरोसा मत रखना, अभी तक ऑफिशियली खबर यहाँ पे सामने नहीं आई है। जैसे ऑफिशियली आएगी अब बाजार क्लियर कट एक डायरेक्शन पकड़ लेगा, वो हम लोगों को यहाँ पे देखना है। सो आई होप आशा करता हूँ वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।